हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel ARG education channel पर। Is video में हम कोशिका के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो like कीजिएगा, share कीजिएगा, subscribe कीजिएगा और साथ ही साथ bell icon को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं जानते हैं कोशिका कहते किसे हैं। सजीवों के संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई को हम कोशिका कहते हैं। सजीवों के संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। कोशिका के कोशिकाओं के मिलने से सूक्ष्म एवं विशालकाय जीवों की रचना होती है, लेकिन कोशिका इतनी छोटी होती है कि हम उन्हें अपने नंगी आंखों से नहीं देख सकते। कोशिकाओं के मिलने से बने विशाल शरीर को तो हम देख सकते हैं, लेकिन कोशिका को नहीं। कोशिका को देखने के लिए एक विशेष प्रकार की यंत्र की आवश्यकता होती है, यंत्र की आवश्यकता होती है जिसे हम सूक्ष्मदर्शी कहते हैं। सूक्ष्मदर्शी से कोशिकाओं का के आकार को कई गुना बढ़ाकर देखा जा सकता है। अब जानते हैं कोशिका की खोज की कहानी। बात करीब 350 वर्ष पहले की है। लेंस का उपयोग चीज़ों को बड़ा करके देखने के लिए होने लगा था। कई वैज्ञानिक सूक्ष्मदर्शी की मदद से एक नई दुनिया देख रहे थे, उसका वर्णन कर रहे थे। ऐसे ही एक वैज्ञानिक थे रॉबर्ट हुक। उन्होंने एक सूक्ष्मदर्शी बनाया था। जब सूक्ष्मदर्शी हाथ में आया तो उन्हें तमाम चीज़ों का देखना शुरू किया, तमाम चीज़ों को देखना शुरू किया। ऐसे ही एक चीज़ था कार्क की पतली कटान यानी कार्क का छीलन। कार्क एक पेड़, कार्क ओक की छाल के अंदर वाली परत से बनाया जाता है। इससे रॉबर्ट हुक को जो कुछ भी दिखा वह आश्चर्यजनक था। संभवतः हुक कार्क के गुणों को जानने के लिए उनका सूक्ष्मदर्शी से अध्ययन कर रहे थे। शायद वह जानते थे कि कार्क इतना हल्का फुल्का क्यों है, पानी क्यों नहीं सोखता आदि। लेकिन हुक यह देखकर दंग रह गए कि कार्क में कई दीवारें हैं, कार्क में कई दीवारें हैं जो एक दूसरे को काटती है। इन काटने के कारण कार्क में ढेर सारे छेद बन गई। इन छेदों को हुक ने सेल नाम दिया। यह नाम लैटिन शब्द सेल्यूला से यानी छेद से लिया गया था। रॉबर्ट हुक ने सोलह में गणना की थी कि एक घन इंच के कार्क में लगभग एक अरब कोशिकाएं होगी। आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये कोशिका कितनी छोटी होगी। एक नवजात शिशु के शरीर में लगभग 600 अरब कोशिकाएं होती है। जब आप रक्त दान करते हैं तो एक बार में करीब 500 अरब कोशिकाएं दान करते हैं और हर दिन आपका एक प्रतिशत कोशिकाओं को त्याग कर उसकी नई जगह उसकी जगह नई कोशिका बना लेते हैं। इनकी संख्या लगभग 600 अरब होती है। अगले वीडियो में हम कोशिका के बारे में और जानकारी प्राप्त करेंगे, लेकिन इससे पहले अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा, subscribe कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और bell icon को ऑन कर दीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।